Namaskar Mitro, केम छो? आज हम जो है बात करने वाले हैं सबसे बड़े कंफ्यूजिंग फैक्टर के बारे में जो हम नॉर्मली हमारे साइबर सिक्योरिटी में होता है, जिसको हम बोलते हैं authentication और authorization. तो आज के इस video में हम बात करेंगे कि ये authentication और authorization जो होता है वो दोनों में फ़र्क क्या होता है और वो दोनों का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है। तो मेरा नाम है कृतिक, आप देख रहे हैं technical MotaBhai. हेलो, चालू करिए। मेरा सबसे पहले अगर हम बात करें authentication की, तो authentication वो चीज़ होती है जहां पे हम जो है वो लॉगिन करके हम कोई पर्टिकुलर सर्विस को एक्सेस कर सकते हैं। अभी फॉर एग्जांपल समझ लो कि आपका विंडोज़ ही है। विंडोज़ में हम जैसे ही समझ लो आपने अगर आपके यूज़र आईडी में या यूज़र अकाउंट में आपने पासवर्ड रखा है तो आप विदाउट पासवर्ड आप जो है एंटर नहीं कर सकते। तो आप जैसे ही उसमें यूज़र नेम और पासवर्ड डालेंगे तो हम उसे बोलते हैं कि इसने ऑथेंटिकेट किया आपके विंडोज़ अकाउंट के अंदर। इसका मतलब होता है authentication. हालांकि ये सेम चीज़ एप्लीकेबल होती है आपकी वेबसाइट्स के अंदर भी, जहाँ पे कोई ऐसा वेब एप्लीकेशन हो जहाँ पे आप लॉगिन करके अंदर जा सकते हो और वहाँ पे अंदर बहुत सारी फंक्शनलिटीज़ आपको देखने मिलती हो। लेकिन उसमें फ़र्क ये होता है कि आपके अकाउंट्स जो होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। जैसे कि हमारे विंडोज़ में एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट एक अलग होता है, फिर अगर समझ लो आपने कोई गेस्ट अकाउंट क्रिएट करके रखा है तो गेस्ट अकाउंट को उतनी सारी प्रिविलेजेस या फिर परमिशंस नहीं होंगी जो हमारे एडमिन अकाउंट को होगी। तो वैसे ही समझ लो कोई एक ऐसा वेब एप्लीकेशन है जिसमें भी ऐसी बहुत सारी फंक्शनलिटीज़ है जिसके अंदर एडमिन अकाउंट अलग है और ऐसी कोई फंक्शनलिटीज़ है जो खाली एडमिन को ही मिलती है और दूसरों किसी को नहीं मिलती, मतलब जो भी उसके दूसरे यूज़र अकाउंट्स होते हैं उसको नहीं मिलती। तो ऐसे कोई वेब एप्लीकेशन में या फिर नॉर्मल कोई वेब एप्लीकेशन में आप जो लॉगिन करते हो तो उसे हम कहते हैं authentication. मतलब आपने जो है वो लॉगिन आईडी और पासवर्ड दे के आपने वो एप्लीकेशन पे ऑथेंटिकेट किया हुआ है, मतलब आप एक ऑथेंटिकेटेड यूज़र हो, आपने जो है वो कुछ बाईपास करके या फिर कोई एसक्यूएल इंजेक्शन डाल के आपने जो है बाईपास नहीं किया, मतलब इन शॉर्ट आपने लीगली जो है वो यूज़र नेम पासवर्ड डाल के आपने ऑथेंटिकेट किया। तो इसे हम कहते हैं authentication. मतलब आप यूज़र नेम पासवर्ड डाल के आप लॉगिन करते हो उसे authentication कहते हैं। और फिर उसके बाद आता है समझ लो कि आपके पास कोई एक पर्टिकुलर चीज़ करने की परमिशन नहीं है। मतलब जैसे कि मैंने आपको बोला अगर आपका विंडोज़ अकाउंट है, मतलब हमारा जो विंडोज़ माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ जो है ऑपरेटिंग सिस्टम, उसके अंदर समझ लो आपका कोई गेस्ट यूज़र अकाउंट था तो आपको जो है वो उसमें पर्टिकुलर कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं कर सकते, या फिर बहुत सारी ऐसी चीज़ होती है जो हम नहीं कर सकते, जो खाली जो है वो एडमिनिस्ट्रेटर ही कर सकता है। तो आप जैसे ही वो चीज़ करने जाओगे तो आपको वो वहाँ पे जो है वो एडमिन का यूज़र नेम और पासवर्ड मांगेगा। अगर आपके पास एडमिन पासवर्ड नहीं है तो आपके पास वो परमिशन नहीं है, मतलब आप जो है वो उसके ऑथोराइज नहीं हो, आपके पास उसकी authorization नहीं है। तो इसे हमें कहते हैं authorization, मतलब आपके पास उसकी अथॉरिटी नहीं है वो पर्टिकुलर चीज़ करने के लिए। अगर आपके पास वो अथॉरिटी होती तो हम बोलते कि आपने जो है वो पर्टिकुलर चीज़ करने के लिए आपने उसको authorization दिया हुआ है, मतलब आपको उसको अथॉरिटी दी हुई है। तो वैसे ही हमारे वेब एप्लीकेशन में भी होता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ होती है जो नॉर्मली एडमिन अकाउंट को होती है, मतलब कोई ऐसी फंक्शनलिटी है जैसे कि आपका कोई यूज़र अकाउंट क्रिएट करना या फिर कोई यूज़र अकाउंट को डिलीट करना या फिर कोई यूज़र अकाउंट में पासवर्ड चेंज करना फोर्सफुली, तो ये सब चीज़ जो होती है वो एडमिन अकाउंट में ही पॉसिबल होती है। तो वहाँ पे भी समझ लो आप आपके यूज़र अकाउंट से आपको नया यूज़र क्रिएट करने जाओगे तो वो नहीं हो सकता, क्योंकि वहाँ पे जो है वो फंक्शनलिटी खाली एडमिन को ही दी हुई है। तो उसे अगर आपको करना है तो आपके पास अथॉरिटी होनी चाहिए, मतलब इन शॉर्ट आपके पास उसकी परमिशन होनी चाहिए। तो अगर आपके पास उसकी परमिशन है तो मतलब इसका मतलब ये होता है कि आप उसके ऑथोराइज हो, मतलब आपको वो अथॉरिटी है कि आप वो चीज़ कर सको।
तो इसको हम बोलते हैं Authorization. अभी बहुत बार ऐसा होता है कि ऐसी कोई फाइंडिंग्स होती है या फिर ऐसा कोई लोग हैकर्स जो होते हैं वो ऐसा कोई अटैक करते हैं, वो ऐसे कोई एप्लीकेशन के अंदर जहाँ पे वो एक वर्नरेबिलिटी होती है कि हम उसको Authorization को बाईपास कर सकते हैं। इन शॉर्ट इसका मतलब ये होता है कि आपके पास वो परमिशन नहीं है फिर भी आप वो चीज़ करो। अभी जैसे कि हम ये एग्जांपल में लेते हैं कि आपका कोई ऐसा वेब एप्लीकेशन था जहाँ पे आपको यूज़र क्रिएट करने की परमिशंस जो है वो नहीं मिली हुई थी, फिर भी आप जो है वो कुछ भी करके फोर्स ब्राउजिंग है या फिर कुछ भी एक्स वाई जेड वर्नरेबिलिटी के थ्रू आप जो है कोई यूज़र को क्रिएट कर दो या फिर नया यूज़र अकाउंट बना दो, तो इसका मतलब क्या होगा कि आपने जो है वो Authorization जो है उसको बाईपास कर दिया, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी वो अथॉरिटी तो थी नहीं, फिर भी आपने जो है वो पर्टिकुलर Authorization को बाईपास कर दिया, तो इसको हम बोलते हैं Authorization बाईपास। तो इन शॉर्ट अगर मैं आपको एक शॉर्ट डेफिनेशन में बताऊँ तो Authentication वो चीज़ होती है जब भी हम लॉगिन करते हैं, मतलब जब भी हम यूज़र नेम पासवर्ड डाल के कोई एप्लीकेशन को एक्सेस करते हैं। और फिर Authorization वो चीज़ होती है जहाँ पे हमें परमिशंस रिक्वायर्ड होती है, जैसे कि कोई पर्टिकुलर फंक्शनलिटी को एक्सेस करने की परमिशन, तो उसे जो है हम Authorization कहते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये Authentication और ये Authorization के बारे में जो है वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपका कोई भी सवाल या फिर कोई भी सुझाव है तो आप मुझे आप एज यूजुअल नीचे कमेंट करके बता ही सकते हो। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फट से सब्सक्राइब कर दीजिए, कि मैं ऐसे ही टेक्नोलॉजी के वीडियोस बनाते रहता हूँ। फिलहाल के लिए इतना ही, आओ जो।